नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल चैनल इन खबर। आज हम बात करें लोकसभा चुनाव 2019 को लेकर, लेकिन जैसा कि आप सभी को पता होगा कि कुछ ही घंटों में, चंद घंटों में लोकसभा चुनाव के जो नतीजे हैं वो आप सभी के सामने आ जाएंगे। ये सारी बातें क्लियर हो जाएंगी कौन सी पार्टी यहाँ से अपनी सरकार बना रही है और कौन सी पार्टी अपनी सरकार नहीं बना रही है। पर उससे पहले बात की जाए अगर महाराष्ट्र की नागपुर सीट के बारे में, तो नागपुर सीट से कौन सा कैंडिडेट जीतता हुआ नजर आ रहा है और कौन सी पार्टी के मजबूत कैंडिडेट यहाँ से खड़े हैं उसके बारे में आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं, अगर बीएसपी के नेता यहाँ से मोहम्मद जमकाल यहाँ से खड़े हैं, तो वहीं नितिन गडकरी बीजेपी के जो एक दिग्गज नेता हैं वो यहाँ से खड़े हुए हैं, तो वहीं कांग्रेस के नाना पटोले यहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं यहाँ वहीं यहाँ से कुल इंडिपेंडेंट जो कैंडिडेट है उनको मिलाया जाता है, कुल 38 लोग यहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं। पर इन 38 लोगों की लिस्ट में जो टॉप पर हैं वो है नितिन गडकरी। जी हाँ, नितिन गडकरी एक दिग्गज चेहरा है और यहाँ पे एक तरफा चुनाव आ, कहा जा रहा है कि ना, नागपुर में नितिन गडकरी एक तरफा वोटों से जीतते हुए नजर आएंगे। लेकिन इसमें देखने वाली बात यह होगी कि नितिन गडकरी की जो जीत होगी वो कितनी मार्जिन से होगी, क्या वो एक लाख प्लस वोटों से होगी या दो लाख प्लस वोटों से होगी या तीन लाख प्लस वोटों से नितिन गडकरी अपनी जीत दर्ज करेंगे। खैर ये तो समय बताएगा, चंद घंटों के बाद ये सारी बातें क्लियर हो जाएंगी कि जो जो महाराष्ट्र की नागपुर की सीट है यहाँ से किसने जीत हासिल की है और कितने मार्जिन से कितने किसने जीत हासिल की है। ये सारी अपडेट हम आपको देते रहेंगे। आप बने रहे हमारे न्यूज़ चैनल इन खबर पर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल इन खबर को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।